Hello friends, welcome to sarkari9curry a24knowledge a YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एसबीआई की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन जो कि फ्रेंड्स अप्रेंटिसशिप पोस्ट के लिए इनवाइट की गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो 20 तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, 10 दिसंबर तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। एज लिमिट आपके यहाँ 20 से 28 साल रहेगी। बैचलर डिग्री किसी भी स्ट्रीम में है, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स जो ये इसका ऑनलाइन पोर्टल है, यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन ऑप्शन मिलेगा, आपको रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको तीन चीज़ें चाहिए। सबसे पहले आपको आपका नाम फिल करना होगा और यहाँ पर जो नाम आप फिल करेंगे ये फ्रेंड्स फर्स्ट नेम आपका यहाँ कंपलसरी है। इसके बाद फ्रेंड्स आपका मिडिल या लास्ट नेम आप एंटर कर सकते हैं। इसके बाद आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर और आपकी जो मेल आईडी है वो आप यहाँ एंटर करेंगे। मेल आईडी में फ्रेंड्स सबसे पहले आपको देखिए जो ये पार्ट दिया गया है जिसमें फ्रेंड्स फर्स्ट पार्ट आपको देना होगा। इसके बाद डोमेन यहाँ से सेलेक्ट करना है और नीचे आपको यहाँ पर आपकी जो मेल आईडी है ये आपको कंफर्म करनी होगी। ये कंफर्म करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नीचे आपको एक कैप्चा कोड दिया गया है, ये कैप्चा कोड आप यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इसको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको फोटो एंड साइन यहाँ पर अपलोड करने हैं जेपीजी फॉर्मेट में। इसके लिए फ्रेंड्स आपको आपकी फोटो यहाँ पर सेलेक्ट करनी होगी। ऐसे ही आपको यहाँ पर अपना सिग्नेचर सेलेक्ट करना होगा। और साइज की अगर बात करें तो गाइडलाइन आपको यहाँ पर दी गई है। गाइडलाइन में आप देख सकते हैं 20 से 50 के बी फोटोग्राफ और सिग्नेचर 10 से 20 के बी के बीच आपका जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए। इसके बाद आप यहाँ पर नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आपका तीसरा ऑप्शन ओपन होगा। सबसे पहले स्टेट या यूटी जहां से आप इसमें अप्लाई करना चाहते हैं वो आप यहां सेलेक्ट कर सकते हैं और जो भी स्टेट आप सेलेक्ट करेंगे उसकी रीजनल लैंग्वेज आपको लिखना पढ़ना बोलना आना चाहिए या फिर टेंथ एंड ट्वेल्थ में आपने एज ए सब्जेक्ट पढ़ा हो। नहीं पढ़ा है तो भी फ्रेंड्स आप आवेदन कर सकते हैं, पर आपको एक लैंग्वेज टेस्ट भी देना होगा। इसके बाद है डिस्ट्रिक्ट की बात, तो आप यहां से तीन डिस्ट्रिक्ट चूज कर सकते हैं जहां जहां से आप इसमें आवेदन करना चाहें। डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट इसके नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। इसके बाद है कैटेगरी ऑप्शन, तो general, EWS, OBC, SC, ST कोई भी कैटेगरी आप चूज कर लें और यहां पर आपको देनी होगी आपकी सबकास्ट। ये आपकी कैटेगरी होती है, सबकास्ट आपकी जाति होती है जो कि आपके कास्ट में लिखी होगी कास्ट सर्टिफिकेट में। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर अगर आप पीएच कैंडिडेट नहीं है आप नो कर सकते हैं, पर आप यहाँ पर यस करते हैं तो आपको यहाँ पर आपकी सब टाइप ऑफ डिसेबिलिटी सेलेक्ट करनी होगी। अगर फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक्स्ट्रा टाइम चाहिए, आपका राइटिंग हैंड अफेक्टेड है, आपको स्क्राइब चाहिए, वो आप यहाँ पर यस या नो कर पाएंगे अपनी एलिजिबिलिटी के अकॉर्डिंग। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको आपका रिलीजन सेलेक्ट करना है। आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हैं तो यस कीजिए, मतलब जैन, सिख, बौद्ध, पारसी, मुसलमान, नहीं तो नो कीजिए। इसके बाद आप एग्जाम सेंटर कहाँ पर लेना चाहते हैं वो आपको सेलेक्ट करना है। आपका सेंटर ऑफ एग्जाम आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको डीओबी सेलेक्ट करनी होगी, तो डेट, मंथ एंड ईयर आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका एज काउंट होकर यहाँ पर आ जाएगा। आपका जेंडर, आपका मैरिटल स्टेटस आप यहाँ पर फिल करेंगे। आपका फ्रेंड्स फादर नेम क्या है तो वो आपको यहाँ पर देना होगा। तो उसके बाद आपको देना होगा आपका मदर नेम।
इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका स्पाउस नेम, मतलब पति या पत्नी का नाम। अगर आप मैरिड या फिर कोई अदर कैटेगरी चूज कर सकते हैं, दे सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर आपका एड्रेस लिखना है, पूरा एड्रेस जो भी है आपका वो आप यहाँ लिखेंगे। फर्स्ट लाइन लिखना मैंडेटरी है। इसके बाद अपना स्टेट आप सेलेक्ट कीजिए, पिन कोड आप यहाँ पर फिल कीजिए, कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट सेम है तो सेम एस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है आप मैनुअल एंट्री कर सकते हैं। चॉइस ऑफ जीएसटी आपको यहाँ से चूज करनी है और इसके बाद यहाँ से वैलिडेट करना है। वेरीफाइड सक्सेसफुली होने के बाद ही आप सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशन का ओपन होगा। आपको यहाँ पर डिग्री सेलेक्ट करनी है, आपको यहाँ पर कॉलेज या यूनिवर्सिटी का नाम देना है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपकी जो भी यूनिवर्सिटी है उसका पूरा नाम आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद आपकी जो डेट ऑफ पासिंग है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी मार्क्स ऑब्टेन या सीजीपी ऑब्टेन जो भी आप देना चाहें वो आप दे देंगे। तो अगर आपका जो भी यहाँ पर मार्किंग क्राइटेरिया है वो आप यहाँ फिल करेंगे। अगर आप मार्क्स सेलेक्ट करेंगे तो सीजीपी ऑटोमेटिक डिसेबल हो जाएगा। इस वाले सेक्शन में फ्रेंड्स आप मैक्सिमम मार्क की एंट्री करेंगे, आपकी परसेंटेज यहाँ पर आ जाएगी और उसके बाद क्लास ऑफ ग्रेड आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए जो आपके ऑप्शंस दिए गए हैं कि आपके पास कोई भी ट्रेनिंग या जॉब एक्सपीरियंस है, आप अप्रेंटिसशिप में अंडरगोन हुए हैं कभी, तो आप यहाँ पर येस या नो कर सकते हैं। आई आई बी एफ का जो एग्जाम होता है वो फ्रेंड्स आप अप्रेंटिसशिप के दौरान अगर क्वालिफाई करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, आप यहाँ पर येस या नो करेंगे। इसके बाद आप प्रेजेंटली वर्किंग है तो येस या नो आप यहाँ पर कर सकते हैं। आपकी रीजनल लैंग्वेज यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद आप रीड राइट एंड स्पीक यहाँ पर करेंगे और इसके बाद यहाँ से इसको वैलिडेट करेंगे और इसके बाद सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन फ्रेंड्स आपको यहाँ पर प्रीव्यू का मिलेगा, तो आपको आपकी फोटो यहाँ पर कंफर्म करनी है, सिग्नेचर कंफर्म करना है और इसके बाद यहाँ से एग्री करना है और फाइनल सबमिट करना है। कोई भी चेंजेस नहीं कर पाएंगे फाइनल सबमिट करने पर, इसलिए आप ध्यान से इसको फाइनल सबमिट करें। अगर आपको लगता है कोई एडिट करना चाहते हैं, आप बैक जाकर उसको एडिट भी कर सकते हैं। इसके बाद आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। पेमेंट गेटवे के लिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये सिक्योरिटी कोड दिया गया है ये आप फिल करेंगे, सबमिट करेंगे, ओके करेंगे और इसके बाद आपका पेमेंट गेटवे ओपन हो जाएगा। तीन ऑप्शन को आप यूज करें, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फिर नेट बैंकिंग। इन तीन ऑप्शन से ही पेमेंट कंफर्म करें और जैसे ही आपका पेमेंट कंफर्म होगा आप इसका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो निकाल कर अपने पास रख पाएंगे। जिसमें फ्रेंड्स आपको दोबारा से रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा इसके होम पेज पर। अब होम पेज पर आने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है, कैप्चा कोड डालना है, सबमिट करना है और आपका जो फाइनल प्रिंट आउट है वो प्रिंट आप निकाल कर रख सकते हैं। और जैसे ही प्रिंट आप निकालेंगे आपका फॉर्म कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी प्रोसेस मैंने आपको बताई है वो आप चेक कर सकते हैं। मोबाइल से ऑनलाइन फॉर्म फिलअप का वीडियो भी अवेलेबल है, आप इसको भी चेक कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सभी डिटेल प्रोवाइड कर दी है, आप वहां पर जाकर डिटेल्स को चेक कर लें और अपने अकॉर्डिंग जो भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, जिस भी स्टेट से आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.